तो भाई अभी मौका है, अभी सत्ताईस रुपये चल रहा है, अभी के अभी स्टॉक से आउट हो जाओ, क्यों मरना चाहते हो? हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने के दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।
दोस्तों अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वो लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ।
तो दोस्तों आप लोगों ने नीचे कमेंट किया था DHFL latest news, DHFL stock chart, DHFL में क्या कर सकते हैं, इसको होल्ड करना चाहिए, ऐसे आपके क्वेश्चंस थे। तो देख लेते हैं स्टॉक में आपको क्या करना चाहिए। इस वीडियो के माध्यम से शेयर करूंगा dhfl के बारे में कि आपको क्या करना चाहिए। तो भाई वीडियो को अंत तक देख के जाना, काफ़ी सारा पैसा आपका बच सकता है अगर आप वीडियो को पूरा देख के जाते हो। में लाइक तो कर देना यार, लाइक, ठीक है, लाइक अगर करते हो तो एक अप्रिशिएट गिफ्ट होता है। साथ में अगर आप चैनल को शेयर कर दोगे फेसबुक में, ट्विटर में, जहां आप कर सकते हो वहां कीजिए, डेफिनेटली ये हमारी रीच को बढ़ाएगा। और साथ में आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक नीचे आपको मिल जाएगा। और इंस्टाग्राम और ट्विटर में फॉलो कर सकते हो, वो भी नीचे है सब कुछ। तो dhfl में पहले आपको करना क्या है, देखो भाई पहले बात को समझो, ये स्टॉक ऑलमोस्ट दस रुपये से पच्चीस रुपये हो गया, ऑलमोस्ट ढाई सौ परसेंट की रिटर्न देके चले गया। तो ये जो मूव आती है ना, ये मूव पैसे बनाने के लिए नहीं होती है, इस मूव में आपको निकलना होता है। निकलना मतलब इसमें माल आपको चेपा जाता है। मतलब क्या है इसका मतलब ये है दोस्तों, एक बात को ध्यान रख लो, जब भी आपको ये न्यूज़ दिखे, ठीक है, dhfl insolvency, इसका मतलब क्या होता है, कोई भी अगर कंपनी insolvency प्रोसेस स्टार्ट कर देती है तो उसमें आपको हमेशा, कोई भी कंपनी हो, कोई भी कंपनी, उसमें हमेशा आपको जो मूव्स होती है ना, वो स्टॉक दो से तीन सौ परसेंट की रिटर्न आपको आराम से देके जा सकता है। insolvency का मतलब कि जो उसके जो बिजनेस होते हैं या उसके एसेट्स होते हैं उनको बेचा जाता है। तो इसमें जो स्टॉक का प्राइस होता है ना, हमेशा दो या तीन गुना भी हो सकता है, कि मैंने देखा है और ये हर बार होता है। और यही चीज़ इस स्टॉक में हुआ है, क्योंकि insolvency इसका, इसका प्रोसेस चल रहा है, तो स्टॉक ऑलमोस्ट आपका दस रुपये से फोर्टी थ्री रुपये चले गया, ऑलमोस्ट चार गुना हो गया। तो ये मूव जो आई है यहाँ पर आपको निकलना होता है, इसको माल को बाय नहीं करना होता है। इसमें बड़े प्लेयर इसमें निकलते हैं, और कैसे निकलते हैं आप देखिए थोड़ा, अगर आप ध्यान से देखेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न खोला हुआ है dhfl का, आप देखिए प्रमोटर की होल्डिंग कांस्टेंट है, चलो ठीक है, क्योंकि उनके तो पास मेरे ख्याल से बेच नहीं सकते अभी। लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे जो दो प्लेयर है, एफ आई आई और डी आई आई, जो सबके बाप होते हैं, ठीक है, वो रिटेल के भी बाप समझ लीजिए, मार्केट के बाप है वो। तो एफ आई आई ने dhfl में क्या किया देखिए, मार्च दो हज़ार अठारह में उन्नीस परसेंट की होल्डिंग थी उनकी, तो अब दिसंबर दो हज़ार बीस में उनकी होल्डिंग दो परसेंट की ही रह गई, समझ पा रहे हो ना। तो भाई जब एफ आई आई अपना माल बेच रहा है, किसको बेच रहा है, ये माल बेच रहा है पब्लिक को। देखो फिफ्टी फोर परसेंट थी पब्लिक दिसंबर दो हज़ार बीस में, पहले देखिए कितना था, इकतीस परसेंट, और सेम किया जाता है डी आई आई का।
नौ परसेंट थी, अब तीन परसेंट रह गई है। तो मतलब जब भी ये स्टॉक का मूव ना मूव आते हैं इंसॉल्वेंसी में तो उसमें ये जो बड़े प्लेयर होते हैं एफ़ I I और डी I ये अपना माल पब्लिक को पिल के चले जाते हैं, चेप के चले जाते हैं और पब्लिक प्यार से उसको प्यार से बाय भी कर लेती है। तो पब्लिक भाई अगर आपने स्टॉक को बाय करा हुआ है तो भाई अभी के अभी कल मार्केट खुलते ही एग्जिट कर लो। ये स्टॉक आपको डेफिनेटली डेफिनेटली ज़ीरो रुपये होगा, स्टॉक डेफिनेटली ज़ीरो रुपये होगा डेफिनेटली। तो DHFL going to be zero. अगर आपको अपना पैसे से प्यार है तो डेफिनेटली स्टॉक को कल ही कल मार्केट में खुलते ही एग्जिट मार दो। और dhfl का एक और बात बताना देना चाहता हूँ, अगर आपको इसमें ट्रेडिंग करनी है कि स्टॉक आप ट्रेडिंग पर्पज से, इसमें आपको अच्छी मूव्स मिलेगी, अच्छा पैसा बन सकता है। तो अगर आपको ट्रेडिंग करनी है, स्विंग ट्रेड बोलते हैं उसको, तो उसमें आप स्विंग ट्रेड कीजिए dhfl में आपको अच्छा पैसा बन सकता है। अब वो कैसा पैसा बनेगा, ये मैंने एक लाइन खींच रखी है, देख सकते हो फोर्टी थ्री, तो फोर्टी थ्री और फोर्टी फाइव जैसे ही ये स्टॉक ब्रेक करता है और क्लोज करता है, आप बाई कर लीजिए। फोर्टी फाइव के ऊपर तो स्टॉक रॉकेट हो जाएगा और आपको नब्बे रुपये का टारगेट दिखा सकता है। आप बोलोगे सर यार नब्बे रुपये का टारगेट आप क्यों बोल रहे हो? दोस्तों जो मैं आपको ये जो मूव्स बता रहा हूँ ये होती है ट्रेडिंग मूव्स, ठीक है, क्योंकि जब तक ये स्टॉक फोर्टी फोर के ऊपर क्लोज नहीं करता है इसको बाय मत करना, ठीक है। अगर आपको dhfl का आप बोल रहे हो कि मैं किस प्राइस में बाय करूँ, टारगेट क्या है dhfl का, स्टॉप लॉस क्या है, तो भाई फोर्टी फोर के ऊपर जाए बाय कर लेना, उससे पहले बाय मत करो। अगर आपने हाल फिलहाल में इसको बाय किया है या आपने दो रुपये या तीन, आपने दो रुपये तीन रुपये दस रुपये में स्टॉक को बाय किया है, आप इससे अभी के अभी निकलो, ठीक है भाई। तो मैंने बता दिया कि स्टॉक में आपको क्या करना है। बाकी और देख लेते हैं स्टॉक में, और आप देख सकते हो दोस्तों ये मैंने ये इसका फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगाया है टॉप से हाइज तक, ठीक है। तो आप देख सकते हो सिक्सटी वन परसेंट में से इसने सपोर्ट लिया है। तो जैसे ये स्टॉक ट्वेंटी थ्री रुपीज़ तोड़ देगा, ठीक है, ट्वेंटी थ्री रुपीज़ तोड़ देगा, ये स्टॉक अपनी औकात में जाएगा और आपको आराम से दस रुपये के लेवल दिखा देगा। तो भाई अभी मौका है, अभी सत्ताईस रुपये चल रहा है, अभी के अभी स्टॉक से आउट हो जाओ, क्यों मरना चाहते हो। अगर आपको उसको बाय करना है तो फोर्टी फाइव रुपये के ऊपर बाय करना और मात्र पाँच रुपये का स्टॉप लॉस लगाना और वेट करना नब्बे रुपये के टारगेट के लिए, ठीक है भाई। दोस्तों ये है मेरा dhfl का लेटेस्ट, तो दोस्तों ये है dhfl stock के एनालिसिस, dhfl का latest news आप बोल सकते हो, dhfl का स्टॉक प्राइस आप बोल सकते हो, राइट। जो आपको बोलना बोलिए, डेफिनेटली इससे आप निकलिए, आपको ये एक रुपये बना के नहीं देने वाला, आपका पैसा इसमें जीरो ही होने वाला है। तो ये था मेरे तरफ से dhfl latest news, dhfl news. आशा करता हूँ आपने वीडियो को देखा होगा। अगर यहाँ तक देखा है तो डेफिनेटली वीडियो में लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना। नीचे कमेंट करो आपके कुछ स्टॉक्स है तो मैं डेफिनेटली उसके ऊपर वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा कि आपको उसमें क्या करना चाहिए। चलो मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, बाय।